Ye Desh Hai Hamara में देश की सबसे प्रतिष्ठित चर्चा 2024 का वार, राम से लेकर परिवार। मोदी चाहते हैं कि आप दिन भर मोबाइल पर हो, जय श्री राम बोलो और भूखे मरो। मतलब जय श्री राम बोलने वाले भूखे मर रहे हैं।
हमारा ये कहना है कि हमारा ये कहना है
नहीं, आपका राहुल जी का कहना है, बताइए। ये भगवान राम का नाम भी लेते होंगे, वासुदेव कृष्ण का नाम भी लेते होंगे, लेकिन अपना कर्म भी करते हैं, अपना धर्म भी करते हैं।
अमीश भाई
हिंदू मुसलमान के अलावा वहां की जनता कोई बात नहीं कर रही, इन्होंने डिवाइड किया सोसाइटी को।
प्रवास में भी जाते थे, वो फोटो भी गुफाओं के ले आते हैं, गुफाओं की फोटो ले आते हैं, गुफाओं की फोटो लेके आ जाते हैं।
ये मजाक जो उड़ा रहे हैं प्रधानमंत्री का, ये दिखाता है कि कुंठा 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 और डिप्रेशन खाली हिंदू राशन की लाइन में
अरे तुम बोलो तो कुछ नहीं।
अजल कौन है उसमें?
रहता है, मुसलमान को नहीं मिल रहा है,
कौन है उसमें?
ए,
कौन है उसमें?
मुसलमान को नहीं मिल रहा है।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh Hai Hamara. और इस हफ्ते Ye Desh Hai Hamara में बात होगी 2024 के चुनाव की। मुझे याद आता है, एक होता है पैर पर कुल्हाड़ी लगना और एक होता है पैर कुल्हाड़ी पर दे मारना। मोदी को हराने की हुंकार भरने वाले विपक्ष की हालत चुनाव पास आते आते अक्सर ऐसी ही हो जाती है। दरअसल लालू प्रसाद यादव ने एक रैली में प्रधानमंत्री के परिवार पर सवाल उठाए थे और पूछा था कि ये नरेंद्र मोदी का परिवार है कहां, और अब bjp ने इस मुद्दे को दोनों हाथों से उठा लिया है। bjp ने बकायदा एक पूरी कैंपेन चला दी है जिसके तहत पार्टी के सभी नेता, कार्यकर्ता यानी आम जनमानस, आप भी खुद को मोदी का परिवार कहना उन्होंने शुरू कर दिया है। खुद प्रधानमंत्री मोदी भी कश्मीर से लेकर तमिलनाडु तक और बंगाल से लेकर बिहार तक खुद पर हुए इस हमले के बारे में जोर शोर से बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि उन्होंने घर मौज मस्ती के लिए नहीं बल्कि देश की सेवा के लिए छोड़ा था। यानी मोदी पर हुए डायरेक्ट अटैक से मजबूत पब्लिक कनेक्ट बनाने की भरपूर कोशिश हो रही है। दूसरी ओर rahul gandhi जी हैं और उनके समेत पूरा विपक्ष है जो राम और सनातन पर बदजुबानी के लिए रुक नहीं रहा है, जो कि bjp के लिए एक बोनस पॉलिटिकल अपॉर्चुनिटी साबित हो रही है। इतना ही नहीं, देश के गृह मंत्री अमित शाह ने एक बार फिर डंके की चोट पे कह दिया है कि मोदी सरकार के इसी कार्यकाल में सीएए देश में लागू होने जा रहा है, यानी आने वाले दिनों में अब फुल पॉलिटिकल एक्शन देखने को मिलेगा। सवाल है, क्या नरेंद्र मोदी के परिवार पर हमले का नतीजा 2019 के चौकीदार चोर जैसा होगा, जैसा साबित होगा? और बड़ा प्रश्न यह भी है कि राम के नाम पर हिंदुओं की भावनाओं के साथ खिलवाड़ क्या वोट का जुगाड़ कर पाएगा? आज इन्हीं तमाम मुद्दों पर होगी Ye Desh Hai Hamara में देश की सबसे प्रतिष्ठित चर्चा 2024 का वार, राम से लेकर परिवार। अभिनंदन है आपका आज के इस कार्यक्रम में।
तेजस्वी को और मजबूत करना है।
भाई और बहनों, क्योंकि चौकीदार चौकीदार चौकीदार।
भारत माता की।
वो साल 2019 था जब rahul gandhi ने इस नारे से bjp और खासतौर पर प्रधानमंत्री मोदी को घेरने की कोशिश की, लेकिन बदले में देश की जनता ने पूरे विपक्ष को तहस-नहस कर दिया। अब एक बार फिर लोकसभा चुनाव सिर पर हैं और एक बार फिर प्रधानमंत्री मोदी पर डायरेक्ट अटैक हुआ है।
आजकल परिवारवाद पर हमला कर रहे हैं। अरे भाई तुम बताओ ना कि तुमको क्यों परिवार में कोई संतान नहीं हो, तुमको हुआ बताओ। ज्यादा संतान होने वाले लोगों को बोलता कि परिवारवाद है, परिवार के लिए लोग लड़ रहे हैं। तुम्हारे पास परिवार नहीं है। कोई गलत काम बात नहीं हम लोगों ने बोला है और कोई डरने वाले हम लोग नहीं हैं।
उठते ही आप टीवी ऐसा ऑन करो, मोदी आ गए, मोदी की फोटो आ गई तो उस घर को दरिद्री लग गई।
जो लोग 14 में आए थे वो 24 में जाने वाले हैं। 10 साल हिटलर का ही समय था, 10 साल से ज्यादा वो नहीं रह पाया वहां पर, तो 10 साल तो इनका भी पूरा हो गया।
2019 की ही तरह इस बार भी bjp ने विपक्ष के हमले को अपने कैंपेन का हिस्सा बना लिया है, क्योंकि सवाल प्रधानमंत्री मोदी के परिवार पर उठे तो जवाब में bjp के तमाम नेताओं ने खुद को मोदी का परिवार कहना शुरू कर दिया।
देश के विकास से परेशान होकर परिवारवादी लोग मुझ पर व्यक्तिगत हमले कर रहे हैं। ये लोग कह रहे हैं कि मोदी का कोई परिवार नहीं है, लेकिन इन्हें देश इनको करारा जवाब दे रहा है।
मोदी मुद्दा नहीं है। एक भारतीय जनता पार्टी का परिवारवाद उनको नहीं दिखता था। congress के परिवारवाद के खिलाफ मोदी जी बोला करते थे। अब जब परिवारवाद मोदी जी का बढ़ गया है उसके बाद कुछ कहना चाहेंगे?
या तो हम सेल्फ गोल करते हैं या गोल की गोल के आगे से हम गोलकीपर को हटा के मोदी साहब से कहते हैं ना अब लाओ कर लो स्कोर। अब परिवार पे हमने खुल्लम खुल्ला उनको गोल दे दिया और उन्होंने मौके का इस्तेमाल किया और बड़े तरीके से किया, कहा कि मोदी उनका है जिनका कोई नहीं, और हमारे पास इसका जवाब ही नहीं है। हमें इस तरह की सियासत जो है वो छोड़ के हमें लोगों के मुद्दों की सियासत करनी चाहिए। ये चौकीदार, ये चौकीदार, ये राफेल, ये खा, ये परिवार, ये चलता नहीं।
दूसरी ओर राम विरोधी बयानों की वजह से भी इंडी गठबंधन bjp के निशाने पर है। ममता बनर्जी की पार्टी के विधायक रामेंदु सिन्हा ने राम मंदिर को अपवित्र कहा तो वहां जोरदार सियासत शुरू हो गई। जवाब में bjp नेता शुभेंदु अधिकारी ने राम मंदिर की प्रतिमा को सिर पर रखकर रामेंदु सिन्हा के इलाके में शोभा यात्रा निकाली।
ওই যে রাম মন্দির তৈরি হয়েছে, আমি মনে করি অপবিত্র এই রাম মন্দিরেতে ভারতবর্ষের কোন হিন্দু যেন পূজা দিতে না যায়, ওটা একটা শোপিস তৈরি হয়েছে, ওটা শুধু একটা শোপিস তৈরি হয়েছে।
दक्षिण में स्टालिन के बाद उनकी पार्टी के बड़े नेता ए राजा ने राम और रामायण के लिए बेहद आपत्तिजनक टिप्पणी की है।
ஆனால் நீ சொல்லுகிற கடவுள் இந்த கடவுள் என்றால், இதுதான் ஜெய் ஸ்ரீராம் என்றால், இதுதான் பாரத மாதாக்கு ஜி என்றால், அந்த ஜெய் ஸ்ரீராமனையும் பாரத மாதாவையும் ஒருபோதும் நாங்கள் ஏற்றுக்கொள்ள மாட்டோம். தமிழ்நாடு ஏற்றுக்கொள்ளாது. நீ வேணா சொல்லிப்பார், ராமனுக்கு எதிரி.
भारत विरोधी, राम विरोधी, सनातन विरोधी सब तरह के बयान चल रहे हैं, देश को बांटने के, उत्तर को, उत्तर और दक्षिण को बांटने के। मेरा सवाल congress से ये है, आखिर ये शह किसकी मिल रही है?
सवाल यह है कि क्या मोदी पर निजी हमला एक बार फिर विपक्ष का सेल्फ गोल साबित होगा और राम का अपमान क्या बर्दाश्त कर लेगा हिंदुस्तान? आज इसी पर जनता के बीच होगी देश की सबसे बड़ी बहस।
तो व्यूअर्स, सबसे पहले आज की चर्चा के, आज की बहस के तीन बड़े मुद्दे क्या हैं? पहला मुद्दा, लालू यादव ने क्या बैठे बिठाए मोदी के परिवार का जिक्र छेड़कर bjp के लिए एक इमोशनल मुद्दा दोबारा से खड़ा कर दिया है? क्या यह 2019 वाली चौकीदार चोर है वाली मूवमेंट है देश के लोकसभा चुनाव से ऐन पहले? दूसरा मुद्दा, क्या विपक्ष की राम विरोधी छवि एक बड़ी स्ट्रैटेजी है bjp की ओर से भी और विपक्ष की ओर से भी? और तीसरा बड़ा मुद्दा जो कि बहुत अहम है, क्या सीए से एनडीए का 400 प्लस का टारगेट पूरा हो पाएगा? ये बड़ा प्रश्न है। तो आज इन्हीं तीन मुद्दों के इर्द गिर्द चर्चा रहेगी। जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए हमारे मेहमानों का, हमारे युवा मित्रों का। सबसे पहले हमारी ऑडियंस के लिए, हमारे युवा मित्रों के लिए जोरदार तालियां। मेरे साथ आज एनालिस्ट भी हैं और पैनलिस्ट भी हैं, मेरे साथ नेतागण भी हैं और मेरे साथ एक्सपर्ट भी हैं। जोरदार तालियों से स्वागत करिए भारतीय जनता पार्टी के नेता प्रवक्ता डॉक्टर अजय आलोक का, अमित जमाई प्रवक्ता samajwadi party का, जोरदार तालियों से अभिनंदन है। राजेश गुप्ता एमएलए विधायक प्रवक्ता आम आदमी पार्टी के, जोरदार तालियों से आपका अभिनंदन है। विवेक श्रीवास्तव जी लेफ्ट के जाने माने नेता हैं, उनका अभिनंदन है। आप तमाम लोगों का स्वागत है। संजय राणा जाने माने राजनीतिक विश्लेषक, उनका अभिनंदन है। के के शर्मा जाने माने राजनीतिक विश्लेषक, उनका अभिनंदन है। तो जोरदार तालियां होनी चाहिए।
सब मेहमानों के लिए। आइए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं और अमीक जमई, शुरुआत आपसे करते हैं। बड़े दिनों बाद आपका दिल्ली दौरा लगा है और बड़े दिनों बाद अगर दिल्ली दौरा लगा है तो सवाल सबसे पहला तो यह बनता है कि दिल्ली अभी दूर दिख रही है या पास आकर थोड़ी पास दिख रही है?
दिल्ली आने के बाद पता चला कि शहंशाह जो है वो डर गए। जब से दिल्ली में आम आदमी पार्टी का congress का गठबंधन हुआ, जब से पश्चिम में जिनको चवन्नी कहा जा रहा था, जब से वो अठन्नी या सिक्का बन गए हैं, न जाने क्या हो गए हैं, तब से जो शहंशाह हैं 400 बहुत शोर मचा के बोल रहे हैं। हमारा ये कहना है कि आपने जैन जी को ले लिया, आपने राजभर जी को ले लिया, आप सारी पार्टियों को तोड़ रहे हो। अगर आप इस देश के सबसे ताकतवर नेता हो, दुनिया की सबसे शक्तिशाली पार्टी हो, तो आपको ये सब करने की जरूरत क्या है? हमारे बच्चे जानते हैं, गांव से हैं ये सब, मैं, मैं भी गांव का हूं, राम राम कहते हुए हम भी बड़े हुए हैं। ये भारत की, भारत की भाषा है। लेकिन आज इनका सवाल, मेरा सवाल क्या है कि जो सरकारें चुनी हुई हैं वो शिक्षा का इंतजाम करें, वो नौकरियों का इंतजाम करें, और प्यार मोहब्बत भाईचारे का देश में माहौल हो, जो हमारी आज़ादी का सपना था।
नहीं, आप कह रहे हैं कि राम राम बोलकर बड़े हुए। चलिए, आप राम राम बोल के बड़े हुए, rahul gandhi क्या राम राम बोल के बड़े नहीं हुए? वो क्या कहते हैं? मोदी चाहते हैं कि आप दिन पर मोबाइल पर हो, जय श्री राम बोलो और भूखे मरो। मतलब जय श्री राम बोलने वाले भूखे मर रहे हैं।
हमारा ये कहना है कि हमारा ये कहना है, नहीं नहीं, अल्लाह अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, नहीं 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 नहीं, अल्लाह अकबर करने से तो पेट में राशन नहीं आएगा ना।
नहीं, आपका राहुल जी का कहना है, बताइए। अमीक जमई राम राम बोल के बड़े हो रहे हैं, rahul gandhi राम राम बोल के बड़े नहीं हो रहे। बिल्कुल।
भगवान का राम दिल 24 घंटे जपवाने से मेहनत मशक्कत नौकरी शिक्षा जो सरकार का वादा है, हम कह रहे हैं आप धर्म का एक्सपर्ट क्यों बनना चाहते हैं?
कोई पांच वक्त का नमाजी और अपना काम भी अच्छे से करता हो तो क्या कहिएगा उसके लिए?
बहुत अच्छी बात है, काम तो हो।
तो फिर क्यों बोला जनरलाइज करके, क्यों बोला rahul gandhi ने?
हाथ में कटोरा है, हाथ में
rahul gandhi ने जनरलाइज करके क्यों बोला? यहां पर, यहां पर इतने सारे युवा बैठे हैं, ये भगवान राम का नाम भी लेते होंगे, वासुदेव कृष्ण का नाम भी लेते होंगे, लेकिन अपना कर्म भी करते हैं, अपना धर्म भी करते हैं।
अमीश भाई, अमीश भाई, हिंदू, हिंदू हो या मुसलमान हो, दलित हो या पिछड़ा हो, उसके हाथ में प्रधानमंत्री ने कटोरा थमा दिया है।
तो क्या कहिएगा इस पे अमीक भाई?
80 करोड़ लोग भारत के, 80 करोड़ लोग, प्राइम मिनिस्टर कहते हैं मैं 80 करोड़ लोगों को खाना खिला रहा हूं, राशन दे रहा हूं। सरकारों का काम है कि ये जो मेहनतकश बाप बेटियां हैं ना, जो मजदूर हैं, गरीब हैं, किसान हैं, हाथ को काम क्यों नहीं दे रहे हो? लाठियां क्यों दे रहे हो उनको? धर्म का काम है, नमाज पढ़ लेंगे, पूजा कर लेंगे। क्या हम लोग पूजा करते हुए, नमाज पढ़ते हुए बड़े नहीं हुए?
तो फिर क्या बोलने की आवश्यकता थी डॉक्टर अजय आलोक?
राम का नाम लेकर
मैं ऑडियंस से भी राय लूंगा, क्या, क्या, क्या बोलने की आवश्यकता थी rahul gandhi को कि जय श्री राम बोलो और भूखे मरो?
देखिए, हिंदुस्तान में हैं हम लोग, हिंदुस्तान की संस्कृति को मानने वाले हैं, सनातन को मानने वाले हैं। भाई साहब ने अपनी बात शुरू की कि शहंशाह है दिल्ली में। नहीं है शहंशाह दिल्ली में। टीपू सुल्तान आपके यहाँ है, हमारे यहाँ कोई शहंशाह नहीं है। अखिलेश का नाम टीपू ही है।
आज हम लोग जो चर्चा में बैठे हैं, लालू यादव को क्या जरूरत थी कहने को, जरा सोचिए जरा, मानसिकता क्या है। अब मोदी तो हिंदू भी नहीं है, मंच पे rahul gandhi बैठे हुए हैं, ईसाई माता का पुत्र, पारसी पिता का पुत्र, उनको हिंदू दिखता है और नरेंद्र मोदी हिंदू नहीं दिखते हैं। ये लालू यादव की मानसिकता है। करेंगे क्या आप? आप जो आज rahul gandhi का ये डायलॉग सुना रहे हैं कि भूखे मरो, जय श्री राम बोलो भूखे मरो, ये हिकारत है, ये सनातन के प्रति नफरत है। ये जो INDIA Alliance बैठा हुआ है यहाँ पे, बगल में मेरे आम आदमी पार्टी के एमएलए भी हैं, उनकी भी बात याद दिला दूं। क्या बोला अरविंद केजरीवाल ने? बेटा मेरी नानी ने कहा बेटा मुझे ऐसे राम मंदिर के दर्शन नहीं करने हैं जिसे किसी मस्जिद को तोड़ के बनाया गया, बड़ा फेमस हुआ था। और उसके बाद चले गए राम मंदिर दर्शन करने। ये जानबूझ के एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को एड्रेस करने के लिए काम करते हैं।
जी जी
पूरा का पूरा इंडी गठबंधन जो है ये बनाई है कि भाई मुसलमानों का वोट छिटके नहीं हमारे में रहे। लेकिन आज मैं आपको बता देता हूं, 2024 मई में जब रिजल्ट आएंगे इनके एक जमीन निकल जाएगी। आपने कहा ना कि दिल्ली क्यों आए हैं, दिल्ली इसलिए आए हैं क्योंकि यूपी छूट गया, 80 गया तो दिल्ली आ रहे हैं।
जी जी जी।
और मुसलमानों का, मुसलमानों का 35% से ज्यादा वोट भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी को मिलेगा, क्योंकि सबको लेके हम देश आगे बढ़ रहे हैं।
सबको लेके चल रहे हैं। अब
आज
एक एक एक
देखिए ये bjp
मैं,
एक
ने गेम बदल दी है,
मैं, मैं,
एक छोटा
bjp ने गियर को शिफ्ट किया है।
मैं एक, मैं एक, एक
एक सेकंड, इसको तो मानना पड़ेगा, मैं एक्सपर्ट्स के बाद भी आऊंगा।
नहीं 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 अमीश अमीश एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, छोटा सा।
एक, एक, मैं अमित मैं ये आ रहा हूं आपके पास, विवेक, विवेक श्रीवास्तव बोलने पहले, फिर मैं आ रहा हूं। विवेक श्रीवास्तव, bjp ने गियर को शिफ्ट करा है और वो पॉलिटिकल गियर ऐसे शिफ्ट करा है कि अब देखिए bjp कह रही है कि मुसलमान भी वोट इस बार मोदी को डालेगा क्योंकि मुसलमान को भी मजबूत सरकार चाहिए, यानी और मुसलमान कैंडिडेट भी दे दिया केरल के अंदर। अब बताइए,
यूपी में कितने कैंडिडेट देंगे मुसलमान?
अभी पूरी लिस्ट अनाउंस नहीं हुई है।
नहीं अनाउंस हुई ना, तो अनाउंस होने का वेट करिए, किसी को नहीं मिलेगा इनकी तरफ से टिकट। और दूसरी पार्टियों को तोड़ा जा रहा है इन्होंने।
अच्छा, मुसलमान ही सिर्फ अल्पसंख्यक है इस देश के अंदर?
नहीं नहीं, मैं, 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 मैं साफ बात नहीं, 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 आप सुन लीजिए, बात ठीक है आपकी।
नहीं, जवाब दीजिए, मुसलमान ही अल्पसंख्यक है आपकी राय के अंदर? सरदार अल्पसंख्यक नहीं है, जैन अल्पसंख्यक नहीं है, बौद्ध अल्पसंख्यक नहीं है, पारसी अल्पसंख्यक नहीं है, बताइए ना, है कि नहीं है?
जी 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 जी। विक्टिमाइज मुसलमानों, नहीं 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 हैं सारे, लेकिन विक्टिमाइज मुसलमानों को किया जाता है।
है, है कि नहीं है? है कि नहीं है? फिर
मैं यूपी के दौरे पे था, पूर्वी उत्तर प्रदेश पूरा घूम करके आया हूं। इन लोगों ने सारे वोट पोलराइज करे हुए हैं। हिंदू मुसलमान के अलावा, हिंदू मुसलमान के अलावा वहां की जनता कोई बात नहीं कर रही।
ताली बजा दो भाई।
इन्होंने डिवाइड किया सोसाइटी को, यह सबसे खतरनाक चीज है, जहर बोया है और पोलराइज इतना किया है किसी मुसलमान को टिकट उत्तर प्रदेश में नहीं देंगे। और बात करते हैं देश की, बात करते हैं देश की।
विवेक भाई, विवेक भाई एक सेकंड, विवेक भाई, विवेक भाई एक, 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 अगर ये कौन डिवाइड करा, व्यूअर्स आप भी सुनिए और जो दर्शक उस तरफ है वो भी सुने।
जी
अगर आप राम को भगवान बताते हैं तो हमें स्वीकार नहीं है, ये डिवाइड करा जा रहा है या यूनाइट करा जा रहा है?
जी
अगर आप जय श्री राम कहते हैं तो हमें स्वीकार नहीं है, भारत माता की जय कभी स्वीकार नहीं करेगा तमिलनाडु, ये, ये स्वीकार किया जा रहा है या यूनाइट किया जा रहा है?
जी।
Point number one.
अच्छा, उसके बाद ये तो ए राज और rahul gandhi का तो मैंने जिक्र कर ही दिया।
जी।
आप जय श्री राम बोलो और भूखे मरो, ये यूनाइट हो रहा है या डिवाइड हो रहा है बताइए।
rahul gandhi ने बिल्कुल सही कहा है जब वो कहते हैं, और मैं जस्टिफाई करूंगा कि जय श्री राम बोलो और भूखे मरो, मैं जस्टिफाई करूंगा इसको, क्योंकि जय श्री राम का प्रयोग आध्यात्मिक उन्नति के लिए ये नहीं कर रहे हैं, ये कर रहे हैं डिवाइड करने के लिए, वोट के लिए, मंदिर के नाम पे वोट इकट्ठा करने के लिए।
बहुत बढ़िया।
इसलिए rahul gandhi कह रहे हैं, आईएनडीआईए कह रहा है, हमारे घटक दल कह रहे हैं, आम आदमी पार्टी कह रही है, samajwadi party कह रही है कि वोट, कि वोट धर्म के नाम पे नहीं, कि वोट धर्म के नाम पे नहीं।
आम आदमी पार्टी कह रही है, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, आम आदमी पार्टी भी एक बात कह रही है, एक, एक सेकंड, वोट धर्म के, आम आदमी पार्टी भी कह रही है कि जय श्री राम बोलो और भूखे मरो। rahul gandhi की बात के साथ हाथ के की बात में बात मिला रही है।
देखिए, मैं अमीश भाई, जब मैं छोटा था ना तो मैं सुना करता था, ना हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है तो इंसान बनेगा।
जी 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 जी।
जब थोड़ा और बड़ा हुआ तो टीवी के अंदर बड़े-बड़े स्टार्स, बड़े-बड़े स्टार्स जो आज भी कुछ हैं टीवी पे, वो सब इकट्ठे होके गाते थे और आते थे कि मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा, यही कहते थे ना। आज मैं ये देख रहा हूँ कि जो डिबेट शुरू हुई और यही चलती जाएगी, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम। देखिए, अगर आप थोड़ा दूसरी तरफ का दिखा देना, आज निषाद साहब कौन सी पार्टी में आज, राजभर जी कौन सी पार्टी में आज, क्या क्या नहीं कहा उन्होंने। लेकिन मेरा ये कहना है कि क्या सारा 400 पार जाना है या 1000 पार जाना है या 200 पार जाना है, ये नहीं नहीं कोई बात कहने पे कोई टैक्स नहीं, अभी मोदी जी ने नहीं लगाया, कल को
हजार पार तो सीटें नहीं है।
करा देंगे।
लगा सकते हैं, अभी तो नहीं लगाया। अब जब 400 कह दिया तो 1000 भी कह दो, मैं कह रहा हूं कोई दिक्कत नहीं है। और जब ये कहते हैं कि 35% इसका भी वोट आएगा, मैं कहता हूं 100% सबका वोट लो, काम करो ना सबके लिए। आप किसी को ये महसूस क्यों कराते हो कोई कोई अलग है, या मुझे क्यों कराते हो, या किसी को भी कोई क्यों ना कराए। ये बार बार किसी धर्म की बात करना, जो आम आदमी पार्टी की बात करी
मैंने, मैंने जो कोट कर, मैंने ए राजा और rahul gandhi को कोट करा, क्या वो यूनाइटेड फील करा रहे हैं?
जी, देखिए हमारी हमारी philosophy right from the day one बहुत क्लियर है।
मैं आपसे पूछता हूं, फिर मैं व्यूअर्स के पास जाऊंगा।
हम ना राइट में है ना लेफ्ट में है, बिल्कुल बीच में है हमारा।
जी, तो rahul gandhi ने इसका मतलब गलत बोला।
एक मिनट, एक मिनट सुनिए, एक मिनट, मे-, मेरे को कहने दीजिए ना जो मैं कह रहा हूँ।
हाँ बोलिए बोलिए।
मेरा कहना है कि हमारी पहले दिन से एक बात होती थी कि हम शिक्षा की बात करेंगे, चिकित्सा की बात करेंगे, महिलाओं की सुरक्षा की बात करेंगे, हम इन चक्करों में नहीं पड़ना चाहते। ऐसी स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए कि सामने वाला बेवजह उसका बवाल हो जाए।
पॉइंट, ये आप खुद मान रहे हैं कि rahul gandhi ने सही नहीं कहा है।
क्योंकि, क्योंकि लेकिन एक बात और है, दूसरी तरफ से स्टेट, मेरी बात सुनिए, दूसरी तरफ से स्टेटमेंट आएगी तो उसको उस तरीके से नहीं दिखाया जाता।
नहीं क्लियर बोलिए ना।
अब तोगड़िया जी कहेंगे मेरी जान को खतरा, होटल में भागेंगे मोदी जी से बच के, नहीं दिखाएंगे। शंकराचार्य मना करेंगे कि राम मंदिर का गलत टाइम पे हो रहा है, आप नहीं दिखाएंगे। एक मिनट सुनिए, अब, अब देखिए, अब rahul gandhi जी की जो बात है, बहुत पहले वेदों में लिखा हुआ, वेदों को कह रहा हूं सॉरी, बहुत पहले एक ऐसे ही कहावत है गांव में कहते हैं कि भूखे भजन ना भजे गोपाला, ले पकड़ अपनी कंठी माला।
जो उन्हीं शंकराचार्य ने बोल दिया बाद में। जी
तो इसका मतलब ये तो नहीं होगा आदमी पापी हो गया या भगवान को नहीं पसंद कर रहा।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं, बिल्कुल बिल, बिल्कुल नहीं।
बड़ी सिंपल बात है कि भगवान का राम ले उसका एक समय है, लेकिन कर्म का धर्म का दोनों का एक समय है और ये व्यक्तिगत भी होता है।
अरे कोई कर्म भी कर रहा है, कोई धर्म भी कर रहा है, तो आपको आपत्ति क्या है?
दोनों करें, बहुत अच्छी बात है, दोनों करनी चाहिए, दोनों
ओके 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 अजय आलोक
अमित जी, अमित जी, इन्होंने कहा कि ना हिंदू बनूंगा ना मुसलमान बनूंगा, इंसान की औलाद है इंसान बनूंगा।
करनी चाहिए।
बहुत अच्छा। मैं पूछना चाहता हूं अमित भाई से, आपको अपने मुस्लिम होने पे गर्व है या नहीं?
बेशक सभी को गर्व है।
तो मुझे क्यों नहीं गर्व होगा हिंदू होने पे?
नहीं तो हो ना, तो हमको भी है।
नहीं तो इन्फीरियरिटी,
मुझे क्यों नहीं होगा?
अरे भाई हमको भी है,
एक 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 करके, एक एक,
हाँ हाँ
उसमें कोई
वो बीच
हाँ हाँ,
मुझे क्यों
दिक्कत नहीं है।
में किसी के नहीं बोले।
नहीं होगा? हाँ। यही तो सत्तर साल से इस देश में चलता आया। मुसलमान होने पे गर्व करो, अल्पसंख्यकों को देखो और हिंदुओं को बांट दो। हिंदू अस्मिता को खत्म करने की बात होती है, दर्द वहां होता है। इसी देश में 500 साल हम लड़ाई लड़ते रह गए, बहुसंख्यक होने के बावजूद एक अयोध्या का मंदिर बनवाने में हमें 500 साल लग गए। आज भी ज्ञानपीठ पे हमारी लड़ाई जारी है कोर्ट में, आज भी मथुरा में हमारी लड़ाई जारी है कोर्ट में। अगर बहुसंख्यक मेजोरिटेरियनिज्म जो ये आरोप हम पे लगाते हैं, अगर इसका एक जज्बा हमें होता, इसका एक जज्बा हमें होता तो क्या जरूरत थी न्यायालय की?
मैं आपसे पूछ रहा हूं जी,
अगर ये इस्लामिक देश होता, इस्लामिक देश होता तो क्या इनको मंदिर लेने में टाइम लगता? काट देते आपको और गायब कर देते आपको।
आपकी पार्टी सिर्फ बहुसंख्यक की है, आपकी
एक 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 करके,
एक मिनट,
पार्टी सिर्फ बहुसंख्यक की है।
एक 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 करके, वो किसी के बीच में नहीं बोले।
ये जानबूझ के बीच में नहीं बोलिए, बीच में
नहीं नहीं, आपकी पार्टी सिर्फ
डिसिप्लिन को फॉलो करें।
मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा हूं,
विवेक जी, विवेक
बहुसंख्यक की है।
मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा हूं।
जी, discipline, let's
मैंने एक ही सवाल पूछा आपसे।
मेरा एक मामला, मेरा एक मामला है, मैं एक बात कहता हूं कि हर एक को अपने धर्म के प्रति आदर और धर्म के प्रति सचेत रहना चाहिए और गर्वान्वित होनी चाहिए।
follow the discipline. Amiq Jamai बोलेंगे फिर। लेकिन लेकिन एक एक सवाल, एक प्रश्न मेरा भी है सर, कि आप कह रहे हैं कि हर एक को अपने धर्म के प्रति सचेत रहना चाहिए, हम सबको अपने धर्म के लिए काम करना चाहिए, लेकिन कर्म भी साथ में करना चाहिए।
जी जी बिल्कुल बोलिए।
मेरा पॉइंट यह है कि हिंदू धर्म bjp की बपौती तो है नहीं, नहीं है, तो फिर आप उसको अपना कस्ट, अपनी कस्टडी में क्यों रखना चाहते हैं?
नहीं है, बिल्कुल नहीं है भाई। हम कहां कस्टडी, अरे क्यों आरोप लगा रहे हो?
यह आरोप है आपके ऊपर,
कौन कस्टडी में रखना चाह रहा है? रामलला का इनविटेशन, एक मिनट, रामलला, रामलला का जब इनविटेशन गया तो कहे कि ये bjp, ये bjp का इवेंट है, हम नहीं जाएंगे।
पॉलिटिकल कस्टडी की मैं बात कर रहा हूं।
रामलला के खाली bjp के हैं? कल को
अच्छा, यहां पर कौन कौन लोग भगवान का नाम लेते हैं अपने घरों के अंदर?
देखिए
लगभग सभी ले रहे हैं। और कौन कौन लोग अपना काम भी करते हैं साथ में? अब बोलिए अमीक बाबू।
अमीर जी एक, एक बात कहूंगा,
जी जी,
अमित
देखिए हम बस पांच सेकंड, हम धर्म के साथ राजनीति करते हैं, अधर्म की राजनीति नहीं करते हैं।
पांच सेकंड, पांच सेकंड।
इस देश में सत्तर साल इन लोगों ने अधर्म की राजनीति की।
अधर्म की राजनीति नहीं करते, मैं एक लोगों से राय ले लूं। जी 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 जी, एक सेकंड में आ रहा हूं, लेकिन मैं
देखिए अमीश भाई,
ये डायवर्ट
लोगों से राय ले लूं, क्या राम का नाम लेना भूखे मरना है?
सर बात अगर धर्म की हो रही है तो मैं ये पूछना चाहूँगी कि हमें बचपन से सिखाया जाता है राजधर्म,
धर्म ज्यादा जरूरी है, कर्म ज्यादा जरूरी है?
कर्म, धर्म कोई, कर्म कोई धर्म मानो ना, क्यों नहीं फिर कर्म को ही धर्म मानो।
बहुत बढ़िया, जी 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 जी।
अगर हम देखें, हमें बचपन से सिखाया जाता है कि अगर कोई नेता जाता है बनने के लिए तो वो अपना घर परिवार त्याग करके अपने देश के लिए करता है। और फिर ऐसे में अलायंस से सवाल उठता है लालू प्रसाद यादव जी का कि मोदी जी पर कि तुम्हारा घर कहाँ है, तुम्हारे लोग परिवार कहाँ है।
परिवार परिवार परिवार।
तो फिर क्या हम देखना चाहेंगे कि ऐसे लोग जिनके मन में ये चीज़ है कि परिवार,
पर मोदी जी का परिवार तो नहीं है ना, मतलब उन्होंने परिवार छोड़ उन वो,
तो यही सिखाया जा रहा है, एग्जैक्टली, वही सिखाया जा रहा है कि पूरा देश उनका परिवार है।
मोदी जी का 140 करोड़ का परिवार है।
हमें तो यही सिखाया जा रहा है कि पूरा देश परिवार, तो फिर उनसे सवाल क्यों उठ रहा है ये चीज़ कि क्यों
अमीश
तो क्या ये
परिवार?
जी, अमीश देखिए देखिए देखिए,
अमीक जमाई ये पॉलिटिकल ब्लंडर हो गया है जैसा 2019 में हुआ था, चौकीदार चोर है, इस बार आपने पूछ लिया मोदी का परिवार कौन सा है, तो लोग खड़े होके बोल रहे हैं कि हम हैं मोदी का परिवार, बताइए क्या करिएगा।
पहले जो पहले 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 देखिए, नरेंद्र मोदी का परिवार अगर इस देश का 125 करोड़ परिवार होता तो 80 करोड़ हिंदू जो है ना राशन के लाइनों में कटोरा लेकर नहीं खड़ा होता।
यहां से पर भी मैं अभी हाथ खड़ा करवाऊंगा तो जवाब मिल जाएगा आपको।
खाली हिंदू राशन की लाइन में रहता है, मुसलमान को नहीं मिल रहा है,
अगर कौन है उसमें, कौन है उसमें, कौन है
ए
मुसलमान को नहीं मिल रहा है, मुसलमान को नहीं मिल रहा है राशन।
उसमें, कौन है उसमें?
अरे मुसलमान को राशन नहीं मिल रहा है, अरे राशन मुसलमान को नहीं मिल रहा है, क्या बोल रहे हैं?
मैं पूछ रहा हूं कि 14 से लेकर दो, चौदह से लेकर दो, चौदह से लेकर 2024 में हिंदू की ही सरकार है ना, कि मुसलमानों का कंट्रोल है एंटीना पे सरकार के, तो 80 करोड़ लोग कटोरा के लायक क्यों खड़े हैं?
जी। अच्छा 2000 एक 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 इन्होंने बात एक एक भाई एक एक भाई एक एक भाई अमित भाई अभी बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोली, बोला 2014 के बाद से हिंदू की सरकार है ना, या फिर या फिर या फिर या फिर या फिर या फिर एंटीना पे मुस्लिम मुस्लिम की सरकार है, यही बोला।
नहीं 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 नहीं, नहीं सुनिए, हाँ, अरे आपके मुताबिक, अरे आपके मुताबिक ना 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 ना,
क्या 2014 से पहले कोई और सरकार थी क्या?
अमित जी, अमित जी,
पहले ये मानते हैं
जवाब दीजिए।
अमित जी, अमित जी,
चौदह के पहले ये मानते हैं कि मुसलमानों की सरकार थी, चौदह के पहले ये मानते थे कि एंटीना हम लोग का है,
यस, 14 से पहले
ये मानसिकता
सबकी सरकार थी,
भारत के संविधान के आधार पे चलने वाली सरकार थी।
है।
थी सेक्युलर सरकार।
भगत सिंह,
अमित भाई
यस
गांधी, नेहरू, लोहिया,
सुनिए,
यस,
उनके सपने पे चलने वाली सरकार थी। तो मेरा ये सवाल छोटा सा है अमीश भाई, थोड़ा सा, थोड़ा सा दे, 30 सेकंड दे दीजिए।
जी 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 बोलिए बोलिए।
80 करोड़ हिंदू नासाज क्यों है? पूरे उत्तर प्रदेश के गांव में आप चल जाओ, किसान, गरीब, मजदूर रात रात भर फसलों को अपना रखाते हैं।
नहीं आप जी जी
एक दूसरी बात, कानपुर में एक ब्राह्मण मां बेटी का बुलडोजर चला दिया गया, उसकी हत्या हो गई।
गलत हुआ वो।
पूरे उत्तर प्रदेश में ब्राह्मणों पे जो एट्रोसिटीज हैं वो हिंदू नहीं है। सवाल यह कि अगर आप ये कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री हिंदुओं का सबसे बड़ा ठेकेदार है, तो हिंदू परेशान क्यों है? हमें ये जवाब दे दीजिए आप।
जी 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 लेकिन लेकिन अभी आपने बहुत बोली कि देखिए संविधान 2014 से पहले संविधान की बात होती थी। एक बंगाल राज्य है, वहां पे एक संदेश खली है, सोचिए वहां पर एक आरोपी है जिसने 50 से ज्यादा महिलाओं के साथ इतना निर्मम व्यवहार किया है कि उसको मैं यहां पे बता भी नहीं सकता। उन औरतों को पार्टी दफ्तर ले जाके उनके साथ शारीरिक शोषण करने का आरोप है उनके ऊपर। उस व्यक्ति के लिए 55 दिन तक उसको कोई नहीं पकड़ पाया। इंडिया गठबंधन की सरकार थी, टीएमसी की सरकार थी, कोई नहीं पकड़ पाया 55 दिन तक, लेकिन एक दिन में सुप्रीम कोर्ट जरूर पहुंच गया शासन। और आरोपी शाहजहां शेख है या फिर बंगाल की सरकार है, बंगाल की सरकार को क्या जाने की जरूरत थी?
नहीं, दो बार आरोपी और दो आरोपी और।
पॉइंट पॉइंट सीधा यह है कि संविधान की धज्जियां कैसे उड़ाई गई, यह भी हम सबने देखा है। लोग अजय आलोक आप 30 सेकंड, then experts.
मैं बस ये कहना चाहता हूं कि बिल्कुल संविधान के हिसाब से 2014 की सरकार पहले की सरकारें चल रही थी, संविधान के अनुसार ही इमरजेंसी लगा दिया था, संविधान के अनुसार ही प्रधानमंत्री आते थे, कहते थे देश के सारे संसाधनों पर पहला हक अल्पसंख्यक का है, बिल्कुल संविधान ही से चल रहा था भाई।
संविधान ऐसा था कि प्रधानमंत्री के ऑर्डिनेंस को कोई भी एमपी फाड़ के फेंक देता था। यही संविधान था, एक पर एक संविधान था। केरला में खुलेआम प्रधान चीफ मिनिस्टर कहते थे यहाँ धर्मांतरण हो रहा है लेकिन उस पर कार्रवाई हम नहीं कर सकते, यही संविधान था।
सरकार में सबकी भागीदारी थी, सरकार में सबकी भागीदारी थी, सभी धर्मों जातियों की बहुसंख्यक की बात नहीं होती थी जो आप करते हैं।
ऐसे ऐसे संविधान के इन्होंने उदाहरण दिए। अब एक मिनट, अब एक मिनट बता, अरे एक मिनट, इन्होंने कहा, इन्होंने कहा प्रधानमंत्री मोदी हिंदू प्रधानमंत्री हैं। प्रधानमंत्री मोदी इस देश के प्रधानमंत्री हैं जिसमें तमाम धर्म, तमाम संप्रदाय है, इनकी सोच गंदी है। और कोई मोदी ऐसे नहीं होता है, ठीक है ना।
जी जी।
मोदी बनने के लिए जितनी तपस्या करी करनी पड़ती है वो परिवारवादी कभी नहीं कर सकते।
मैं पूछ रहा हूं,
क्या अखिलेश लॉन्च हुए, मुलायम के बेटा थे तो बन गए मुख्यमंत्री हैं, और यहाँ अरविंद केजरीवाल जेल जाएंगे तो उनकी पत्नी बन जाएंगी मुख्यमंत्री। यहाँ मोदी का न मतलब तपस्या है, तग है, खपाना पड़ता है अपने आप को।
राजेश गुप्ता, देखिए मैं फिर मैं फिर आता हूं, विषयांतर हो जाता है और फिर मैं एक्सपर्ट्स के पास आऊंगा। मोदी के परिवार को टारगेट करने की क्या आवश्यकता थी?
देखिए।
मैं आप मतलब ये ये मैं प्रश्न इसलिए पूछ रहा हूं कि 2019 में congress ने ये गलती करी थी, इस बार आपके गठबंधन ने ये गलती कर दी है, मोदी के परिवार को टारगेट करा जा रहा है। मतलब मोदी अगर अकेले हैं और अपना काम देश के लिए कर रहे हैं तो उनका परिवार पूछा जाएगा।
देखिए
क्या आपको लगता नहीं ये पॉलिटिकल ब्लंडर है?
अम, अमीश भाई amish भाई, जिन मोदी जी की आप बात कर रहे हैं, उन मोदी जी की राजनीति इस बात पे टिकी हुई है कि परिवार को आक्रमण ही करते रहते हैं।
That's my question.
सत्तर साल, सत्तर साल, सत्तर साल नेहरू से लेके आज तक वो एक परिवार को ही आक्रमण करते आ रही है। जरा देख लेना, जितने मर्जी न्यूज पे चला दो। एक मिनट, एक मिनट, नहीं हम परिवार को नहीं करते थे, हम परिवार को नहीं करते थे, हम पर्टिकुलर
आप भी तो यही करते थे, आप भी तो यही करते थे।
अरे सोनिया गांधी को जेल भेज दो, ये डायरी है,
परिवार को नहीं करते थे। सुनिए, नहीं नहीं सुनिए, हम किसी
एक सेकंड, एक सेकंड,
खोलूंगा।
परिवार को नहीं करते थे। अब मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा साहब, सुनिए, दिखा देना आप, हम एक परिवार को नहीं करते थे।
नहीं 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 नहीं, मैं मैं वीडियो दिखा सकता हूं, मैं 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 वीडियो दिखाऊंगा आपको, आपके राज्यसभा सांसद संजय सिंह का वीडियो दिखाऊंगा आपसे कुछ देर बाद, जिन्होंने akhilesh yadav से लेकर उमर अब्दुल्ला तक, उमर अब्दुल्ला से लेकर उद्धव ठाकरे तक, उद्धव ठाकरे से लेकर शरद राव पवार तक, शरद राव पवार से लेकर rahul gandhi, सोनिया गांधी तक, किसी को नहीं बख्शा।
सुनिए, एक मिनट सुनो, सुनिए सर, सुनिए सर, अरे भाई एक पॉलिटिकल स्पीच में सुनिए, पार्लियामेंट में बोली हुई स्पीच में और पॉलिटिकल स्पीच में डिफरेंस होता है, इस बात को समझिए, बहुत फर्क होता है।
कमाल की बात कर रहे हैं।
एक मिनट आगे सुनिए मेरी बात को। अब ये कहते हैं परिवारवाद, इन्होंने अभी नई दिल्ली से टिकट दी है बांसुरी जी को, किस लिए दी है सर? सुषमा स्वराज जी की बिटिया इसलिए दी है ना, और तो कोई रीजन नहीं है।
और नोएडा वाले
नोएडा में राजनाथ सिंह जी के बेटे लड़ रहे हैं, किस लिए? नोएडा नहीं है, गाजियाबाद, गाजियाबाद से लड़ते हैं, किस लिए लड़ते हैं, क्या रीजन है आप मुझे
कौन सा परिवार?
नहीं, गाजियाबाद से नहीं लड़ रहे,
बताइए।
अरे नोएडा से वो एमएलए हैं भाई, दो बार से एमएलए, सबसे ज्यादा वोट से जीते हैं।
सुनिए, अरे कहीं से लड़े, सुनिए, सुनिए एक मिनट रुको रुको रुकिए, नहीं, अब तक कितने आप कह रहे हैं कितने सबसे ज्यादा वोट से जीतते हैं।
अच्छा हुआ बता दिया आपने, बता दिया, कंफर्म कर दिया।
अब देखिए क्या करें, अब rahul gandhi जी ठीक है परिवारवाद के प्रोडक्ट है, वरुण गांधी जी क्या थे जो आपको लड़वा रहे थे, उनकी उनकी माता जी को क्यों लड़वा रहे थे आप, क्या रीजन है आपके पास में? वसुंधरा राजे सिंधिया आपके मुख्यमंत्री बन रही थी, क्या रीजन था आपके पास में?
बनी तो नहीं।
सुनिए, अरे पहले तो बनती रही है, पहले बनती रही है। मेरा ये कहना है कि सिर्फ बेकार की बात है। अरे वनवास करने जाते थे, मेरे को आज तक कोई बच्चा नहीं दिखा, मेरे पिताजी की फोटो मुझे बचपन की एक नहीं दिखती, मेरे पिताजी से तो बड़े होंगे मोदी जी, वो फोटो बचपन में इतनी बढ़िया बढ़िया फोटो खींच रही है, इतने गरीब भी थे। अच्छा वनवास में भी जाते थे, वो फोटो भी गुफाओं के ले आते हैं, गुफाओं की फोटो ले आते हैं, गुफाओं की फोटो लेके आ जाते हैं।
ये मजाक जो उड़ा रहे हैं प्रधानमंत्री का, ये दिखाता है कि कुंठा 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 और डिप्रेशन उसके अंदर भरी हुई है।
अरे तुम बोलो तो कुछ नहीं, तुम किसी के मुख्यमंत्री का मजाक उड़ाओ तो कुछ नहीं,
एक सेकंड, आपने आपने बोला
ये देखिए,
तुम कुछ भी बोलो तो कुछ नहीं।
प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री मोदी अगर ये बड़ी बात, बड़ी बात है, ओके, जवाब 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 जवाब।
कहां से आती है फोटो है? नहीं, जंगल में जाते थे, जंगल में फोटो खिंच जाती है, गुफाओं में जाते हैं फोटो आ जाती है, कहां से आती है यार?
प्रधानमंत्री मोदी अगर गरीब थे तो फोटो कैसे खींच रहे थे? नहीं देखिए, ये भी पर्सनल अटैक हो गया। प्रधानमंत्री मोदी अगर गरीब थे तो उनके फोटो कैसे खींच रहे थे? प्रधानमंत्री की माता, प्रधानमंत्री मोदी, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी को मैंने क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी को मैंने 2001 से कवर करा है, इसलिए मैं बोल रहा हूं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब बतौर प्रचारक आरएसएस के रहे, जनरल सेक्रेटरी bjp के रहे, फिर गुजरात गए, प्रधानमंत्री मोदी तब एक कमरे के घर में ही रहते थे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
अरे भाई उस टाइम थी किसी की फोटो? इनसे पूछो इनके दादाओं की फोटो है।
और जहां तक आपने बात करी वो गरीब थे कि नहीं थे, जो सार्वजनिक सबको पता है, प्रधानमंत्री मोदी की माताजी आसपास के घरों में जाकर काम करा करती थी।
आपको एक बात और,
शायद ये बात मैं मेरे को यहां बतानी आ, जरूरी नहीं थी, लेकिन क्योंकि इसलिए बताइए क्योंकि आपने इस, क्योंकि ये सार्वजनिक है बात, क्योंकि ये सार्वजनिक है ये बात, तो क्या आपको क्या लगता है?
नहीं, ये आपको किसने बताया था? आपको किसने बताया था? कैसे बताया था? हा? देखिए सार्वजनिक कैसे, मेरी आप जब जो मर्जी किसी के, मेरी बात सुनिए।
आ, आप अच्छा प्रधानमंत्री आप प्र...
देखिए मैं आपसे फिर कह रहा हूं, जो डिबेट होनी चाहिए, देश का एक जनरल इलेक्शन आने वाला है, जनरल इलेक्शन इस बात पर होना चाहिए, रोज ये युवा बैठे इनको क्या मिलेगा, किसान को क्या मिलेगा, महिलाओं के लिए क्या होगा।
जी नहीं, आपने मुझसे पूछा आपको किसने बताया, आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है, ए, आपको क्या लगता है?
एक मिनट सुनिए, नहीं मेरी बात सुनिए, अरे यार आप किसी का महिमा मंडल करके उसको बहुत बड़ा बनाना चाहते हैं, बनाइए, मुझे कोई दिक्कत नहीं, उनका काम है बनाना, आप ना बनाइए, उनका काम है बनाइए, मैं मुख्यमंत्री को अपने बनाऊं, बना, बनाना चाहिए। लेकिन मेरा एक बात कहना है कि देश का चुनाव किस बात पे होना चाहिए, क्या विषय होने चाहिए, शिक्षा पे, रोजगार पे, किसान को क्या मिलेगा, महिला सुरक्षा पे। आपने शहजाद शेख की बात करी, फांसी दे दो, लेकिन ब्रजभूषण सिंह के लिए तो कुछ बोल लो, कब बोलोगे?
जी जी जी, ओके ओके,
एक मिनट,
मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं आप लोगों के पास भी।
देश का चुनाव क्या इस बात पे नहीं होना चाहिए कि करप्शन के खिलाफ एक अभियान चले? देश का चुनाव क्या इस बात पे नहीं होना चाहिए कि शराब घोटाले के आरोपित को आठ बार से ईडी बुला रही है, जा नहीं रहे हैं, और उसके बाद नौवां बार सीधे जेल जाएंगे? देश का चुनाव क्या इस बात पे नहीं होना चाहिए जो परिवारवाद पे इतनी मिर्ची लग रही है, क्या ये राइट है, बर्थ राइट है rahul gandhi का कि वो गांधी परिवार में पैदा हुए इसलिए प्रधानमंत्री वही बनेंगे, कोई दूसरा नहीं?
पचास नाम तो उन्होंने गिना दिए, पचास नाम तो उन्होंने गिना दिए।
अरे कम्युनिस्ट क्यों बोल रहे हैं भाई, ये तो ना तीन में है ना तेरह में, पता नहीं उत्तर प्रदेश क्यों घूम के आए।
हाँ नहीं नहीं, तीन तेरह हमें
जोरदार तालियां। लेकिन इस दौर में कुछ गंभीर सवाल पूछे जाएंगे। संजय, संजय राणा जी, आ, अभी कई सारे ओपिनियन पोल आए हैं और उन ओपिनियन पोल्स के अंदर एक bjp के लिए बहुत बड़ी खतरे की घंटी ये है कि bjp अपने बूते 370 पार नहीं कर रही है, एनडीए के बूते 370 पार कर रही है। मतलब विपक्ष के एक नेता ने जब प्रतिक्रिया दी, देखिए bjp तो मोदी जी कह रहे थे 370 आएंगे, लेकिन bjp की 335 आ रही है। अब बताइए।
देखिए ऐसा है कि सर्वे जो भी आता है अमीश जी, वो सर्वे जरूरी नहीं कि हंड्रेड परसेंट हो, वो पाँच से दस प्रतिशत इधर से उधर हो सकता है। अगर तीन सौ पैंतीस बोले, दस परसेंट जोड़, जोड़, जोड़ दी, तकरीबन दो सौ तीन सौ सत्तर के प-, पास पहुंच रहा। लेकिन मुझे एक मिनट दीजिएगा कि बहुत बड़े बड़े वक्ता यहाँ पे खड़े हैं, इन्होंने बोला कि शहंशाह, इनको पता होना चाहिए शहंशाह जो होता है मुगल आजम में होता है, देश की प्रजातांत्रिक देश में नहीं होता है, वो सेवक होता है, नंबर वन। ये बात कर सर, एक मिनट, एक, let me,
अच्छा, विदेश मंत्री कौन है,
आपके बीच में
let me finish sir. Sir दो प्रश्न,
कृषि मंत्री कौन है,
अलाउ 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 अलाउ,
सर दो प्रश्न
पूछ रहा हूं, वाणिज्य मंत्री कौन है?
सर। अब मैं I, sir, sir I tell you, sir I
अरे किसी का नाम नहीं मालूम है आपको, एक ही नाम है।
नहीं सारे सारे ना सारे नाम बताएंगे।
tell you everything, I tell you sir, बड़े प्यार से आपको बताता हूँ सर। इनकी पुतिन की सरकार थी, अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं, सत्रह प्रतिशत अनएम्प्लॉयमेंट उत्तर।
प्रदेश में आज दो दशमलव चार प्रतिशत। ये बात कर रहे थे किसानों की, तो 2016 में गन्ना किसानों का एक लाख करोड़ रुपए का भुगतान भाई साहब ने नहीं किया था। अब इनसे भी बोल लेता हूं, ये बोल रहे थे धर्म, देखिए ऐसा है कि धर्म इनसे इनसे मान्यवर जो धर्म पे चर्चा कर रहे थे, राम के राम का नाम लेके पेट नहीं भरता।
थोड़ा इनसे भी बोल लीजिए, नहीं इधर भी घूम जाइए।
भैया आपको मालूम है राम जब मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा हुई थी, एक लाख करोड़ का धंधा हुआ था, यानी बिजनेस हुआ था, सिर्फ उनके जो वस्त्र बेच करके या झंडा लगा करके या आपके लिए। ये भाई साहब हमारे मित्र बोल,
ये इससे इकोनॉमी चल जाएगी,
एक एक एक, एक सुन
एक, एक सुन लीजिए सर, सुन लीजिए, हमारे
इससे इकोनॉमी चल जाएगी।
लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
आम आदमी पार्टी की चर्चा कर रहे थे, स्कूल, अस्पताल, एक भी दिल्ली में स्कूल नहीं बना, एक भी अस्पताल नहीं बना। अभी इनके मुख्यमंत्री कल ही, अमित जी दस सेकंड में खत्म कर रहा हूं, कल ही बोल रहे थे बयालीस हजार नौकरी दे दी पंजाब में।
जी जी जी
भाई साहब अक्टूबर और नवंबर में 2022 में वहां पर बेरोजगारी दर आठ दशमलव दो था और आज नौ, नौ के पार हो चुका पंजाब में। आप किसकी बात कर रहे हो?
अमीश मुझे तीस सेकंड देना, तीस सेकंड,
अरे आंकड़े रख के बैठा करिए, और आंकड़ों पर अगर तथ्यता ना हो तो आपसे डिबेट करने के लिए मैं तैयार हूं।
तीस सेकंड, तीस सेकंड।
जी।
सिर्फ दो बातें इन्होंने बिल्कुल ठीक कहा, आंकड़े दस परसेंट ऊपर नीचे हो सकते हैं, तीन सौ पैंतीस के दस परसेंट घटा लो, घटाओ जरा, ठीक है, पंद्रह घट गए, तुम्हारा तुम्हारा काम हो गया।
हाँ
ए, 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 एक, एक, आपको मैं टर्न दूंगा, आपको टर्न दूंगा।
राम का ही नाम होगा लेकिन राम नाम सत्य होगा। फिर अभी तो मेरी बात सुनो दूसरी।
आप बोलिए बोलिए बोलिए
अब देखो मैं दो बार का एक विधायक हूं, बड़ा अच्छा काम करा इन्होंने, यही चैलेंज कर रहा हूं आपको, वजीरपुर का विधायक हूं, टीवी बोल रहा हूं, सबसे बड़ी डिबेट है, सबसे बड़ा एंकर आपके सामने खड़ा हुआ है, गलत तो नहीं कह रहा ना?
बोलिए।
मेरे साथ में आ जाना वजीरपुर में, स्कूल दिखाऊंगा, स्कूल में घुमाऊंगा, बच्चों से पूछवाऊंगा जिसके पास आउट हो गया, अगर नहीं होंगे इस्तीफा देता हूं आपके सामने, सबके सामने चैलेंज कर रहा हूं, आके देखिए,
बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ा
ये, ये अमीश
आ जाओ,
चैलेंज है, बहुत बड़ा चैलेंज है।
जी, अमीश जी, इन्होंने बहुत अच्छी बात बोली।
आ जाओ,
जी जी
देश का सबसे बड़ा शो है और आप सबसे बड़ा एंकर हैं। इनसे पूछिए कि नाम बता दे जो स्कूल इन्होंने पिछले पांच साल बनाया।
पूछे छोड़ो, वजीरपुर चलोगे तुम मेरे साथ गाड़ी में?
इनके मुख्यमंत्री बोलते थे पांच सौ पच्चीस, पांच
अब गाड़ी में चलोगे? बहुत बड़ी बात
अरे बोलो टीवी
सौ स्कूल,
करी, अब गाड़ी में
पे नहीं आओगे अगर ये
पांच सौ स्कूल
चलो,
सही है तो।
बनाएंगे, पांच सौ स्कूल, पांच सौ स्कूल बनाएंगे पांच साल में।
पॉइंट क्लियर है, या हम टीवी पे नहीं आएंगे आप बताना।
भैया उस हिसाब से तो प्रत्येक वीक एक स्कूल बनना चाहिए।
ठीक ठीक, एक स्कूल बनना चाहिए था।
अरे यार अबे मैं तुम्हें स्कूल दिखा, अरे एक नहीं दिखाऊंगा, कई सारे दिखाऊंगा।
आपने आपने अपनी बात को रख लिया। अब के के शर्मा, के के शर्मा, के के शर्मा, फिर मैं आप लोगों के पास भी आ रहा हूं सवाल पूछने के लिए। के के शर्मा साहब, आपका सवाल किससे है और मेरा आपसे भी एक सवाल है। क्या आपको लगता है कि मोदी का परिवार पर सवाल उठाकर विपक्ष ने 2019 वाली गलती, पॉलिटिकल गलती करी है?
बिल्कुल गलत नहीं किया है। देखिए ऐसा है कि जो लोग यदि कहते हैं कि यदि आप किसी पे वार करेंगे तो रिलैक्स, जो प्रतिवार तो होगा ही होगा, तो आपने ये गलती किया है।
उठाना चाहिए था।
और रही बात परिवारवाद की, यदि क्यों सिर्फ Politics पे परिवारवाद को रोका जाता है? यदि जज का बेटा जज बन सकता है पांच पीढ़ी तक, यदि आर्मी का बेटा आर्मी बन सके, देश की सेवा कर सकता है, और यदि हर प्रोफेसर का बेटा प्रोफेसर बन सकता है, Politics का बेटा पॉलिटिशियन बन सकता है,
तो आप कह रहे हैं मतलब congress में भी राजीव गांधी का बेटा कभी ना कभी rahul gandhi प्रधानमंत्री बन जाएंगे,
बन सकता है, तो क्या प्रॉब्लम है? बस मुद्दा ये नहीं है कि राम और परिवार, मुद्दा ये है कि देश की सेवा, जो भी देश की सेवा कर सकता है या करना चाहता है वो परिवारवाद की में नहीं आता है।
तो मोदी जी आरा, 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 आराम से, देश की सेवा मोदी जी नहीं कर पा रहे।
देश की सेवा मोदी जी कर रहे हैं, बट ये मुद्दे को परिवारवाद का बार बार उनको विकास का मुद्दे पे लड़ना चाहिए।
विकास बहुत बहुत अच्छा।
क्या आप मानेंगे या नहीं मानेंगे कि इस देश के इंफ्रास्ट्रक्चर में अद्भुतपूर्व विकास हुआ है जिसका कोई हिसाब नहीं है। पहली बार बजट में 12 लाख करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए किया गया।
कितना पैसा कर्ज लिया है?
अब एक मिनट भाई, कर कर के इकोनॉमिक्स इनको इनको
कितना पैसा कर्ज लिया है?
एजुकेशन पे दो परसेंट,
2014 से आज तक।
समझ में नहीं आती है बीच में।
अरे अमीश भाई, देश कर्ज में है, देश
आप लोग चाहते हैं कि ये राम परिवार पर मामला घिरा रहे।
अरे भाई, ओ कम्युनिस्ट बाबा, एक मिनट एक मिनट
कर्ज में है, ये डेवलपमेंट जो है, हाँ कम्युनिस्ट बाबा नहीं,
एजुकेशन पे दो Percent है।
एक minute.
बताओ कर्जा कितना है देश पे?
Debt to debt to GDP ratio के हिसाब से हम सिर्फ 82 परसेंट पे, अमेरिका 200 है, फ्रांस 250 है।
हाँ श्रीलंका कितने पे था? श्रीलंका कितने पे था जब बर्बाद हुआ?
अरे एक मिनट यार, एक मिनट, हम कोई कर्जे में नहीं है, बल्कि हमारा देश प्रगति कर रहा है।
श्रीलंका कितने पे था जब बर्बाद हुआ? पचासी पे था कि छियासी पे था?
आज जितने एक्सप्रेस वे बन रहे हैं, जितने एयरपोर्ट बन रहे हैं, IT बन रहे हैं।
अच्छा, मोदी जी ने विकास किया है कि नहीं किया उस पर अपनी कोई राय रखना चाहता है तो अपनी राय रखिए, बोलिए, अपनी बात को रखें आप। ओके, हाँ बोलिए, खड़े खड़े होके बोलिए।
नमस्कार आप सभी को। सर मैं बिल्कुल मानूँगी मोदी जी ने विकास किया है, अभी भी चले जाए ग्रामीण इलाकों में काफ़ी विकास हुआ है वहाँ पे पहले के मुताबिक। किसी भी आप ग्रामीण एरिया में चले जाइए, जितनी अपॉर्चुनिटीज़ अब वहाँ पे मिल रही है न्यू स्किल डेवलपमेंट्स की वजह से, वहाँ मुझे नहीं लगता कि हाँ सर इस समय 10 साल में जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट काफ़ी अच्छा हुआ है, जो ग्लोबल स्ट्रॉन्ग स्टैंड हमारा बन रहा है वो पहले कभी नहीं हुआ है हमारा।
तो दो बड़े काम मोदी जी के कौन से दिखाई देते हैं आपको दस साल में? पॉइंट पॉइंट ग्लोबल स्टैंड भारत का अच्छा हुआ है। और कोई कुछ कहना चाहता है? आप कुछ कहना चाहती है? बोलिए बोलिए।
जनता का जवाब सुन के इन लोगों को मिर्ची लग जाएगी भाई।
जी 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 हाँ बोलिए बोलिए।
सर आप डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, क्या आपको पता है कि मोदी जी के टाइम पे पंद्रह एम्स बने हैं? नेहरू जी के टाइम पे एक भी एम्स नहीं बना था, ना इंदिरा गांधी के टाइम पे, अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पे पांच एम्स बने थे और मनमोहन सिंह की सरकार में सिर्फ एक एम्स बना है।
जी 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 अब बताइए, लड़ना
अमीश जी,
अमित जी, अमित जी सुनिए
है आपको, ये युवा पीढ़ी है। मैं अब एक मल्लिकार्जुन खड़गे congress के सर्वोच्च नेता हैं, अध्यक्ष हैं, उन्होंने एक बयान दिया है, वो बयान मैं व्यूअर्स आपको सुनाना चाहता हूं। वो बीते कुछ दिनों का सबसे बड़ा बयान है। क्या बोला है आप खुद सुनिए और व्यूअर्स आप निर्णय लीजिए।
अब क्या है, उठते ही आप टीवी ऐसा ऑन करो, मोदी आ गए, मोदी की फोटो आ गई तो उस घर को दरिद्री लग गई।
पॉइंट यह है कि मोदी की फोटो अगर आ जाती है तो वो घर दरिद्र हो जाता है। मतलब दरिद्र का अगर मैं अर्थ आपको समझाऊं, गरीब गुर्बत हो जाती है उस घर, जिस घर में नरेंद्र मोदी की तस्वीर आ गई। पहले तो जिस घर में गुर्बत है वहां टीवी भी है, मतलब खड़गे साहब क्या बात बोल रहे हैं।
मैं
लेकिन डॉक्टर अजय आलोक, क्या आपको लगता है कि ये पॉलिटिकल बात जो खड़गे साहब कह रहे हैं, ये पॉलिटिकल बात है या पर्सनल बात है?
नहीं नहीं पॉलिटिकल बात है, मैं बिल्कुल अग्री करता हूं। खड़गे साहब ने बिल्कुल ठीक बोला भाई, अपने बारे में बोल रहे हैं तभी तो इतना एक्सपीरियंस है। जब से कांग्रेसी मोदी का फोटो देखना शुरू किए 2002 से, देखिए दरिद्रता कैसे आती चली गई congress पार्टी में, कहां से कहां गई। राजीव गांधी के समय 404 थे, बड़े मजबूत थे। मोदी जी का फोटो 2002 से देखना शुरू किया, देखिए ऐसे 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 घटते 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 आज बावन आ गया। उसी का दर्द झलक रहा है और कुछ नहीं है। इधर तो सब ये लोग भी एग्री करेंगे, 40 नहीं 25 के नीचे जाएंगे, ये लोग एग्री कर रहे हैं।
अब ओपिनियन पोल कह रहे हैं कि 40 से नीचे आ जाएंगे इस बारी।
देखिए सब शांत बैठे हुए ऐसे, कोई घमंडिया ये नहीं बोलेगा, कोई घमंडिया का अलायंस ये नहीं कहेगा कि नहीं खड़गे को ये बात नहीं कहनी चाहिए, ये लोग नहीं कहेंगे, इनकी हिम्मत
यार, तुम पच्चीस भी काहे को देते हो? तुम जीरो ही बोलो सीधे, तुम पच्चीस भी काहे दे रहे हो?
मैं मैं पूछता हूं आपसे, मल्लिकार्जुन खड़गे को बात, एक सेकंड, एक एक जी जी एक लाइन बोली बोली बोली।
नहीं है। एक बात और, एक बात और एक बात, एक लाइन, एक लाइन, बस बस एक लाइन बोलूंगा। इसी खड़गे साहब ने कहा था, याद रखो मोदी का राज आ जाएगा तो समझ लेना सनातन का राज आ जाएगा। ये।